तो गाइस स्वागत है आपका let's crack it with Abhishek Gupta के यूट्यूब चैनल पर। और एक और टॉपिक, बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक Uttarakhand से, Uttarakhand के मुख्य न्यायाधीश। तो Uttarakhand की हाई कोर्ट जो कि इस टाइम पे नैनीताल में है, उसमें अब तक जब से राज्य बना है सन 2000 से लेकर तो 2022 तक अगर हम देखें तो कितने हमारे जो चीफ जस्टिस है वो हुए हैं, कितने मुख्य न्यायाधीश हुए हैं, कौन एक्टिंग चीफ जस्टिस रहा है जो बीच में कार्यवाहक न्यायाधीश बना हो, और कौन सबसे ज़्यादा समय के लिए बना है, कौन सबसे कम समय के लिए बना है, कितने ऐसे जज हैं जो सुप्रीम कोर्ट में चले गए हैं Uttarakhand के चीफ जस्टिस बनने के बाद, और कितने जज ऐसे हैं जो Uttarakhand से चीफ जस्टिस बनने के बाद बाद में मुख्य न्यायाधीश भी बने हैं। तो ये सब जानकारी हमें इस वीडियो में मिलेगी। बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो होने वाली है आगे आने आगे आने वाले सभी एग्जामों के लिए, तो अंत तक इस वीडियो को ज़रूर देखिएगा। कोई भी डाउट आता है, कोई भी आपका फीडबैक है, सेशन है, तो कमेंट सेक्शन में कमेंट जरूर कीजिएगा। बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है, अंत तक जरूर से जरूर देखिएगा, बीच में मत रोकिएगा बिल्कुल भी, क्योंकि एक एक चीज़ इस वीडियो की आपके लिए बहुत बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इंपॉर्टेंट है इसलिए कह रहा हूँ कि नोट्स भी आप बना सकते हैं साथ में, और साथ में पीडीएफ्स भी ले सकते हैं। पीडीएफ्स लेने के लिए seven double six five eight zero double four two one पर कॉल या मैसेज कर सकते हैं। बाकी वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा, और free telegram channel जरूर ज्वाइन कर लेना, उसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, उसको ज्वाइन करना बहुत ज़रूरी है, सारे अपडेट्स वहीं पर आते हैं। चलिए बाकी वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो गाइज Uttarakhand का एक और बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक चीफ जस्टिस। तो मुख्य न्यायाधीश को देखते हैं कि कौन कौन Uttarakhand में मुख्य न्यायाधीश रहे हैं। साथ साथ बताना चाहूँगा गाइज कि कनिष्ठ सहायक के एग्जाम के लिए और RO ARO सचिवालय के एग्जाम के लिए फुल प्रिपरेशन बैच चल रहा है। दोनों एग्जाम्स के लिए दोनों प्राइम बैचेस चल रहे हैं, आप इन दोनों बैचेस को ज्वाइन कर सकते हो। बहुत ही महत्वपूर्ण बैच चल रहे हैं, सारे नोट्स, सारी पीडीएफ यहाँ प्रोवाइड की जा रही है, फुल गाइडेंस प्रोवाइड की जा रही है, daily MCQ practice in students को दी जा रही है। तो आप इन दोनों बैचेस को ज्वाइन कर सकते हैं। डेली करंट अफेयर्स की पीडीएफ आप ले सकते हैं, daily MCQ practice paid group चल रहा है, उसको ज्वाइन कर सकते हैं। सबको ज्वाइन करने के लिए seven double six five eight zero double four two one पर कॉल या मैसेज कीजिए। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो कौन कौन से चीफ जस्टिस हुए हैं Uttarakhand में अगर हम देखें तो एक ही चीज़ को आप ध्यान से देखते हैं और देखते चले जाइएगा। तो देखिए सबसे पहले देखते हैं एक्टिंग। जैसे ही 2000 में सन 2000 में 9 नवंबर को राज्य बना, उस दिन अशोक देसाई जी को लगाया गया Uttarakhand के एक्टिंग चीफ जस्टिस के रूप में, और ये 26 दिन का इनका कार्यकाल रहा। पहले 5 दिसंबर 2000 को इनकी पेरेंट हाई कोर्ट यानी अभिवाचक अभिभावक या उच्च न्यायालय अगर हम कहें तो कौन सा हाई कोर्ट हुआ करता था इनका, ये बॉम्बे हाई कोर्ट हुआ करता था। उस टाइम पे राष्ट्रपति कौन थे भारत के, के आर नारायणन थे, क्योंकि जो चीफ जस्टिस होता है किसी भी राज्य का, किसी भी राज्य की हाई कोर्ट का, उसको राष्ट्रपति द्वारा नियुक्त किया जाता है। तो के आर नारायणन द्वारा उनको नियुक्त किया गया। ये फर्स्ट चीफ जस्टिस थे Uttarakhand की। इंपॉर्टेंट बात यह है कि फर्स्ट चीफ जस्टिस रहे Uttarakhand के, assumed office as acting chief justice. सबसे पहले ये जो कार्यवाहक मुख्य न्यायाधीश होता है उनके रूप में इन्होंने पद संभाला। बाद में इन्होंने 31 मार्च 2003 को अपने पद से इस्तीफा भी दे दिया, रेजिग्नेशन भी दे दिया। फिर बाद में फर्स्ट नंबर पे कौन बने, अशोक देसाई बने। प्रॉपर जो इनका फॉर्मल जो इनका रिक्रूटमेंट हुआ 6 दिसंबर 2000 से लेके 31 मार्च 2003 तक, 2 साल 115 दिन रहे, और वैसे 26 दिन इनको भी मिला देंगे तो टोटल 2 साल 142 दिन ये रहे और अगर पूछे आपसे कि Uttarakhand के पहले मुख्य न्यायाधीश कौन रहे, तो Uttarakhand के पहले मुख्य न्यायाधीश अशोक देसाई थे। उसके बाद इनके जब ये रिटायर हो जाते हैं या ये अपना पद छोड़ देते हैं, रिज़ाइन कर देते हैं, तो उसके बाद एक्टिंग यानी कि कार्यवाहक जो मुख्य न्यायाधीश बनते हैं वो प्रकाश चंद्र वर्मा बनते हैं। बाद में जाके यही प्रकाश चंद्र वर्मा Uttarakhand में सबसे ज़्यादा लंबे समय के लिए जो एक्टिंग चीफ जस्टिस रहे हैं, कार्यवाहक जो मुख्य न्यायाधीश रहे हैं, वो प्रकाश चंद्र वर्मा ही हैं। आगे नोट्स में भी आएगा लिखा हुआ। तो एक अप्रैल 2003 से लेके चार अगस्त 2003 तक 125 दिन तक रहे। इलाहाबाद हाई कोर्ट इनकी पेरेंट हाई कोर्ट हुआ करती थी और इस टाइम पे 2002 में फिर ए पी जे अब्दुल कलाम आ चुके थे राष्ट्रपति, तो इन्होंने इनको अपॉइंट किया। फिर आते हैं एस एच कपाडिया, तो सरोश होमी कपाडिया पाँच अगस्त 2003 से सत्रह दिसंबर 2003 134 दिन तक रहते हैं। दूसरे नंबर के ये हाई Uttarakhand की हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस बनते हैं, बॉम्बे हाई कोर्ट से बिलोंग करते थे ये। अब देखिए ये इंपॉर्टेंट बात है कि शॉर्टेस्ट सर्विंग चीफ जस्टिस रहे हैं Uttarakhand के, यानी कि इससे कम समय के लिए एक मुख्य न्यायाधीश Uttarakhand का नहीं रहा अब तक, सबसे कम समय के लिए यही मुख्य न्यायाधीश रहे हैं, शॉर्ट शॉर्टेस्ट सर्विंग रहे हैं। बाद में ये सुप्रीम कोर्ट में इनका एलिवेशन हो गया जज के रूप में और बाद में अड़तीसवें चीफ जस्टिस भारत के बने। तो बाहर अब ये भी सवाल आपसे पूछा जा सकता है कि Uttarakhand हाई कोर्ट के कौन-कौन ऐसे चीफ जस्टिस हुए हैं जो बाद में जाकर सुप्रीम कोर्ट में चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया भी बने हैं। तो ये सब चीज़ लिस्ट भी आगे दी गई है, इस सबको लिस्ट को लिस्टेड किया गया है, जिससे कि बस एक बार आप देखेंगे आपका काम हो जाएगा। अभी पूरी आप वीडियो अंत तक देखते चले जाइएगा, सुनते चले जाइएगा। तो इस तरह से अब नेक्स्ट आता है, उसके बाद जब ये चले गए, यानी कि एक सौ चौंतीस दिन के टेन्योर करने के बाद इनका ट्रांसफ़र हो गया और ये चले जाते हैं सुप्रीम कोर्ट में। फिर कुछ दिनों के लिए प्रकाश चंद्र वर्मा जी आते हैं एक्टिंग चीफ जस्टिस के रूप में Uttarakhand हाई कोर्ट की। 18 दिसंबर 2003 से 24 जुलाई 2004 219 दिन तक रहते हैं। इलाहाबाद हाई कोर्ट इनकी पेरेंट हाई कोर्ट हुआ करती थी। फिर तीसरे नंबर पर जो लगाया जाता है विकास श्रीधर शिरपुरकार को, 25 जुलाई 2004 से 19 मार्च 2005 के बीच में रहे 237 डेज। बॉम्बे हाई कोर्ट इनकी पेरेंट हाई कोर्ट हुआ करती थी, अभिभावक उच्च न्यायालय, और इनको बाद में जज भी बना दिया गया सुप्रीम कोर्ट में। फिर सायरेक जोसेफ आते हैं 2005 में, 20 मार्च 2005 से 7 जनवरी 2006 तक दो सौ तिरानवे दिन तक रहते हैं। केरला से बिलोंग करते थे, ये भी बाद में सर्वोच्च न्यायालय के सुप्रीम कोर्ट के न्यायाधीश बना दिए जाते हैं। फिर प्रकाश चंद्र वर्मा जी वापस आते हैं 8 जनवरी 2006 से लेकर 13 जनवरी 2006 तक, 5 दिन तक। अब ये टोटल 349 डेज तक ये Uttarakhand के एक्टिंग चीफ जस्टिस रहे हैं, इलाहाबाद से बिलोंग करते थे। Longest serving acting chief justice of Uttarakhand. सवाल ये भी पूछा सकता है आपसे कि Uttarakhand के सबसे लंबे समय तक सेवा करने वाले कार्यवाहक मुख्य न्यायाधीश कौन रहे, तो वो प्रकाश चंद्र वर्मा रहे। ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है।
फिर आते हैं राजीव गुप्ता जी। तो राजीव गुप्ता जी 14 जनवरी 2006 से 1 फरवरी 2008 तक रहे, दो साल अट्ठारह दिन तक एमपी इनकी पेरेंट हाई कोर्ट हुआ करती थी। और यहाँ तक जो अपॉइंटमेंट हुए वो सब ए पी जे अब्दुल कलाम जी ने करे, राजीव गुप्ता जी तक। उसके बाद छठे नंबर पे जब विनोद कुमार गुप्ता आते हैं तब प्रतिभा पाटिल जी आ चुकी हैं राष्ट्रपति पद पर और वे अपॉइंटमेंट करती हैं। तो विनोद कुमार गुप्ता 2 फरवरी 2008 को अपॉइंट किए जाते हैं, 9 सितंबर 2009 तक रहते हैं, एक साल दो सौ उन्नीस दिन। जम्मू कश्मीर इनकी पेरेंट हाई कोर्ट हुआ करती थी और प्रतिभा पाटिल जी ने इनको अपॉइंट किया था। फिर बिपिन चंद्र कंडपाल, ये Uttarakhand से बिलोंग करते थे, Uttarakhand हाई कोर्ट इनकी पेरेंट हाई कोर्ट थी। ये 10 सितंबर 2009 से 24 सितंबर 2009 तक, यानी कि 14 दिन तक के लिए एक्टिंग चीफ जस्टिस रहते हैं। फिर इनके बाद तरुण अग्रवाल आ जाते हैं, ये भी एक्टिंग चीफ जस्टिस के रूप में रहते हैं 25 सितंबर 2009 से 28 नवंबर 2009 तक चौंसठ दिन के लिए। इनकी पेरेंट हाई कोर्ट क्या थी? इलाहाबाद थी। और उसके बाद जे एस खेर आते हैं, जो बाद में भारत के मुख्य न्यायाधीश भी बनते हैं, चवालीसवें नंबर के मुख्य न्यायाधीश बनते हैं। तो जे एस खेर यानी कि जगदीश सिंह खेर उनतीस नवंबर 2009 से 11 अगस्त 2010 तक रहते हैं, 255 दिन। पंजाब और हरियाणा हाई कोर्ट से ये बिलोंग करते थे, पंजाब हरियाणा हाई कोर्ट इनकी पेरेंट हाई कोर्ट थी। बाद में इनको सुप्रीम कोर्ट का जज भी एलिवेट कर दिया गया और उसके बाद ये भारत के फोर्टी फोर्थ नंबर के चीफ जस्टिस भी बने हैं। फिर बारीन घोष आते हैं 12 अगस्त 2010 से 4 जून 2014 तक, तीन साल दो सौ छियानवे दिन तक ये रहे। कलकत्ता हाई कोर्ट जो है इनकी पेरेंट हाई कोर्ट हुआ करती थी। और वापस से दूसरे नंबर पे अगर हम देखें तो एक और पर्सन आते हैं, एक्टिंग चीफ जस्टिस बनते हैं सुधांशु धूलिया। ये भी Uttarakhand इनकी पेरेंट हाई कोर्ट थी, पचपन दिन के लिए बनते हैं 2014 में और प्रणब मुखर्जी द्वारा इनका अपॉइंटमेंट किया जाता है। बाद में इनको भी सुप्रीम कोर्ट का जज लगा दिया जाता है। और फिर आते हैं के एम जोसेफ, बहुत ही फेमस जस्टिस हुए हैं Uttarakhand के, काफ़ी कंट्रोवर्सी में भी रहे हैं नरेंद्र मोदी गवर्नमेंट के टाइम पे। तो इकतीस जुलाई 2014 से लेके 6 अगस्त 2018 तक चार साल छः दिन केरला इनकी पेरेंट हाई कोर्ट हुआ करती थी। Uttarakhand के मुख्य न्यायाधीशों में सबसे ज़्यादा समय के लिए जो मुख्य न्यायाधीश रहे हैं वो कौन है? वो के एम जोसेफ हैं। तो longest serving chief justice of Uttarakhand रहे हैं, इनसे ज़्यादा और किसी भी पर्सन ने Uttarakhand के मुख्य न्यायाधीश के पद में सेवा नहीं की है। और बाद में इनको जज भी लगाया गया सुप्रीम कोर्ट का। फिर राजीव शर्मा जी आते हैं 2018 से एक नवंबर तक, एक नवंबर 2018 तक छियासी दिन तक ये रहते हैं। हिमाचल प्रदेश इनकी पेरेंट हाई कोर्ट थी और रामनाथ कोविंद जी आ चुके हैं 2017 में और अब वो सभी अपॉइंटमेंट्स करेंगे। ये एक्टिंग चीफ जस्टिस रहते हैं। उसके बाद दसवें नंबर पे आते हैं रमेश रंगनाथन। 2018 में 2020 तक ये रहे, एक साल दो सौ अड़सठ दिन। आंध्र प्रदेश इनकी पेरेंट हाई कोर्ट हुआ करती है। फिर एक्टिंग जस्टिस बने रवि मलिमठ, इनके नाम से मलिमठ कमेटी भी आती है। तो जो समिति बनी है तो 2020 से 2021 तक एक सौ बासठ दिन कर्नाटका के रहे हैं ये। राघवेंद्र सिंह चौहान ग्यारहवें नंबर पे जस्टिस बनते हैं Uttarakhand के, सात जनवरी 2021 से तेईस दिसंबर 2021 यानी साढ़े तीन सौ दिन, और राजस्थान से बिलोंग करते हैं। फिर संजय कुमार मिश्रा, ये 2021 2022 एक सौ छियासी दिन उड़ीसा से। और अब बहुत ही इंपॉर्टेंट, इस टाइम पे कौन, अगर आपसे पूछे कि कौन है Uttarakhand के चीफ जस्टिस, तो वो बारहवें नंबर के चीफ जस्टिस हैं विपिन सांघी। ये दिल्ली हाई कोर्ट इनकी पेरेंट हाई कोर्ट है। 28 जून 2022 से ये लगे हैं और अभी ये चल रहे हैं, तो 176 डेज हुए हैं और आगे ऐसे बढ़ते रहेंगे। इसके बाद इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन भी है, वो भी देख लेते हैं। तो देखिए यहाँ पे लिख दिया है कि वो जजेस जो बाद में सुप्रीम कोर्ट में चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया बनते हैं, यानी कि भारत के मुख्य न्यायाधीश कौन-कौन बनते हैं, एक तो बनते हैं एस एच कपाड़िया यानी कि सरोश होमी कपाड़िया अड़तीसवें बनते हैं, और जगदीश सिंह खेर ये चवालीसवें बनते हैं। यानी कि दो जजेस ऐसे हैं Uttarakhand हाई कोर्ट के ये चीफ जस्टिस रहे, बाद में ये भारत के मुख्य न्यायाधीश भी बने। फिर वो जजेस जो बाद में सुप्रीम कोर्ट में जज बनते हैं, यानी कि वो जजेस, ये दोनों जज तो बनते ही हैं सुप्रीम कोर्ट में, तभी तो चीफ जस्टिस बनेंगे, लेकिन वो जजेस जो सुप्रीम कोर्ट में जज तो बनते हैं लेकिन चीफ जस्टिस नहीं बनते भारत के, तो वो कौन है? वो हैं विकास श्रीधर सिरपुरकार, फिर सीरियाक जोसेफ, सुधांशु धूलिया, ये Uttarakhand से भी थे, और कुटिल मैथ्यू जोसेफ यानी कि के एम जोसेफ। और वो चीफ जजेस जो Uttarakhand से बिलोंग करते हैं या जो जिनकी पेरेंट हाई कोर्ट Uttarakhand है, तो वो कौन है? वो है बिपिन चंद्र कांडपाल और सुधांशु धूलिया। तो ये इंपॉर्टेंट चीज़ें थी। उम्मीद करता हूँ कि आपको ये सब चीज़ें समझ में आ गई होंगी। बहुत ही इंपॉर्टेंट है, बहुत मेहनत से इसको बनाया हुआ है, तो आप इसको जरूर से ज़रूर देखिएगा। कोई भी आपको डाउट आता है, कोई भी आपको फीडबैक है, सजेशन है, तो कमेंट सेक्शन में कमेंट जरूर कीजिएगा। आपको किस टॉपिक के ऊपर वीडियो बनानी है या बनवानी है तो वो भी बताइएगा ज़रूर से ज़रूर, उस टॉपिक के ऊपर वीडियो बनाई जाएगी। आप लोगों का रिवीजन करवाया जाएगा। रिवीजन सीरीज़ चल रही है तो अंत तक इस रिवीजन सीरीज़ को जरूर देखते रहिएगा। डेली वीडियोज़ आ रही हैं, अगर पुरानी वीडियोज़ नहीं देखी हैं रिवीजन की जो पिछले कुछ दिनों में आई हैं तो उनको भी ज़रूर से ज़रूर देख लीजिएगा। चलिए बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। So thank you and bye bye.